दोस्तों, आज की ये वीडियो बनाने का मेरा पर्पस है कि आप सब लोगों को मैं एक वार्निंग दे सकूँ Stock Market के लिए। अगर आप Stock Market में इन्वेस्ट कर रहे हैं या करने के बारे में सोच रहे हैं तो ये गलती आपको Stock Market में नहीं करनी है। मैं बहुत बार अलग-अलग टाइप पे ये न्यूज़ देख चुका हूँ। अभी रिसेंटली दो तीन दिन पहले की भी एक न्यूज़ आई है, इससे पहले दो महीने पहले भी मैंने ये न्यूज़ देखी थी, इसलिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। Stock Market में अगर लॉन्ग टर्म के लिए आप पैसा लगा सकते हैं, वो पैसा जो आप लगाकर भूल सकते हैं, पाँच सात सालों के लिए इन्वेस्ट कर सकते हैं, उसी पैसे पे आपको Stock Market में इन्वेस्ट करना है। नहीं है ऐसा कोई पैसा, मार्केट में बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी भी दिख रही है, लेकिन उसके बाद भी आपको Stock Market में एंटर नहीं करना है। मैं किस गलती की बात कर रहा हूँ, पहले मैं न्यूज़ आपको दिखाता हूँ, उसके बाद हम आगे बात करेंगे। तो आप रिसेंटली दो न्यूज़ में यहाँ पर देख चुका हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे stung by market losses, Andhra techie commits suicide after killing wife and two daughters. तो यहाँ पर भी यही सीन हुआ था कि एक एम्प्लॉय था जिसने लोन लेकर अपना Stock Market में पैसा लगाया, पैसे पे ट्रेडिंग की, लॉसेज हुए और इतने ज़्यादा लॉसेज हुए कि वो लोन को भी वापस नहीं दे पाया और इस वजह से ये हार्श स्टेप उसको लेना पड़ा। सिमिलरली अभी रिसेंटली भी ऐसी ही न्यूज़ मैंने देखी। यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे techie jumps to death after losses in share market, यहाँ पर भी यही चीज़ हुई। लोन पे यहाँ पर लिया पैसा, लोन पे लिया, उसके बाद उसको Stock Market में इन्वेस्ट किया, पैसे पे लॉस हो गया, ट्रेडिंग की लॉस हो गया पैसे पे, सारा पैसा डूब गया और उसके बाद ये एक्सट्रीम स्टेप लेना पड़ा। ऐसे बहुत केसेस आते हैं, लेकिन ये बेसिक गलती आपको कभी भी Stock Market में नहीं करनी है। देखिए, Stock Market कोई गेट रिच होने का तरीका नहीं है। यहाँ पर शॉर्ट टर्म में पैसा नहीं बनता है। एक परसेंट दो परसेंट लोग सिर्फ शॉर्ट टर्म में अमीर बनते हैं। और आजकल ऐसा माहौल बनाया जाता है जहाँ पर लोगों को ये चीज़ बताई जाती है, समझाई जाती है कि आप Stock Market में पैसा लगाकर छः महीने में, तीन महीने में, एक साल में बहुत ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं। एक अनरियलिस्टिक नंबर बताया जाता है रिटर्न्स का कि आप इतने रिटर्न्स कमा सकते हैं, और इस वजह से लोग लोन लेकर पैसा अपना Stock Market में लगा देते हैं और वो पैसा अगर डूब जाता है तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है। Stock Market में पैसा मत लगाइए, अमीर मत बनिए, जल्दी अमीर बनने का कोई तरीका नहीं है Stock Market स्पेशली। यहाँ पर शॉर्ट टर्म में कभी भी अमीर नहीं बना जा सकता। Stock Market में वही लोग पैसा कमाते हैं जो एक लॉन्ग टर्म में थोड़ा-थोड़ा करके पैसा अपना इन्वेस्ट करते हैं। वो पैसा इन्वेस्ट किया जाए जो लॉन्ग टर्म के लिए आप रख सकते हैं। और हाँ, Stock Market में लॉसेस भी हो सकते हैं, तो वो रिस्क का आपको समझकर Stock Market में पैसा लगाना है। और कभी भी किसी भी सिचुएशन में कोई स्टॉक कितना भी अट्रैक्टिव लग रहा है, कोई आपको आकर कितना भी ये चीज़ बोल रहा है कि आप इस शेयर में पैसा लगाएंगे तो छः महीने में डबल हो जाएगा, ट्रिपल हो जाएगा, ये ट्रेडिंग स्ट्रेटजी फॉलो करेंगे तो हर महीने आपको 100% रिटर्न आएगी। कितनी भी बातें की जाएं लेकिन ये सच चीज़ें नहीं होती हैं। अमीर अगर आपको बनना है, मैं बार-बार आपको एक ही चीज़ बोलता हूँ, अमीर अगर आपको बनना है तो जो आपका असली काम है, आप जॉब कर रहे हैं, आप बिजनेस कर रहे हैं, वहां पर जो आप ग्रोथ पा रहे हैं उससे आप असली तरीके से अमीर बनना है। Stock Market सिर्फ एक जरिया है जहां पर आपने जो असली में जॉब में या फिर बिजनेस में पैसा कमाया है, उस कमाए हुए पैसे को ग्रो करने का एक तरीका है जहां पर आप inflation beating return stock market से कमा सकते हैं। लेकिन शॉर्ट टर्म में छह महीने साल भर में अमीर बनने का Stock Market कोई भी तरीका नहीं है पैसा कमाने का। और ये चीज़ आपको अपने बात अपने दिमाग में हमेशा रखनी है, आपको ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना है कि शॉर्ट टर्म के लालच में Stock Market में, म्यूचुअल फंड्स में, किसी पर्टिकुलर स्टॉक में, पेनी स्टॉक ट्रेडिंग, ये सब आपको नहीं करना है। सिर्फ वही पैसा आपको Stock Market में लगाना है जो आप लॉन्ग टर्म के लिए लगाकर भूल सकते हैं, क्योंकि शॉर्ट टर्म में, ट्रेडिंग में, डे ट्रेडिंग में, इसमें बहुत स्मॉल परसेंटेज लोग हैं जो पैसा कमा पाते हैं। मेजॉरिटी पीपल 90% तक जो लोग हैं वो ट्रेडिंग में, शॉर्ट टर्म में पैसा नहीं कमा पाते Stock Market से। तो ये गलती आपको Stock Market में नहीं करनी है। और लाइफ इन सब चीज़ों से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कोई बात नहीं अमीर नहीं भी बन पा रहे हैं, कोई बात नहीं Stock Market से पैसा नहीं कमा पा रहे हैं, लेकिन किसी भी हालात में ये जो बेसिक प्रिंसिपल हैं Stock Market में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, इन बेसिक प्रिंसिपल्स को आपको कभी भी नहीं भूलना है। लोन लेकर कोई भी पैसा Stock Market में नहीं लगाना है। ऐसा कोई पैसा जो आपको शॉर्ट टर्म में चाहिए Stock Market में नहीं लगाना है। सिर्फ वो पैसा जो आप लॉन्ग टर्म के लिए पाँच सात सालों के लिए लगाकर भूल सकते हैं, उसमें पैसा, वो ही पैसा आपको Stock Market में लगाना है। और इस चीज़ को भी आपको याद रखना है कि वो पैसे पर आपको लॉस भी हो सकता है। कितना लॉस हो सकता है वो डिपेंड करेगा आपने किस स्टॉक में, किस म्यूचुअल फंड्स में कहाँ पैसा लगाया है, लेकिन Stock Market में लॉसेस भी होते हैं। जो भी लॉस करता है वो आकर आपको नहीं बताता है कि हमारे लॉस हो गए। जितने भी एक्सपर्ट्स बैठे हैं, मैंने कई बार आपको पहले भी बताया कि वो आपको बोल तो रहे हैं कि मैं इतना पैसा कमा रहा हूँ, मेरा कोर्स ले लो, लेकिन असलियत में वो खुद लॉसेज में होते हैं। तो वो चीज़ आपको हमेशा समझ कर चलनी है अगर आप Stock Market में कमानी है। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये आसानी से अमीर बनने का कोई ज़रिया नहीं है, ना पहले कभी था। पहले चिट फंड्स चला करते थे जब लोगों को बोला जाता था कि आप आसानी से अमीर बन सकते हैं, इस स्कीम में पैसा लगाइए, उस स्कीम में पैसा लगाइए। आज वही स्कीम्स Stock Market में ट्रांसफ़र हो गई है, जहां पर आपको अलग-अलग वादे किए जाते हैं, आपको भरोसा दिलाया जाता है कि आप Stock Market में हर महीने 50% 60% की रिटर्न्स कमा सकते हैं, लेकिन ऐसा ही चीज़ें प्रैक्टिकली लाइफ में नहीं होती है। तो इस गलती को आप में से मैं उम्मीद करता हूँ कोई भी नहीं करेगा।
और सिर्फ वही पैसा जो आप लॉन्ग टर्म के लिए किसी स्टॉक में या किसी म्यूचुअल फंड में लगा सकते हैं with realistic expectation of returns, और उसके साथ साथ ये रियलाइजेशन कि Stock Market सही में रिस्की है, यहाँ पर लॉसेस हो सकते हैं, ये सारी चीज़ें आप समझ कर चलेंगे तो ही आप सरवाइव कर पाएंगे लॉन्ग टर्म में Stock Market में। अगर इतना आसान Stock Market में पैसा बनाना होता तो बहुत लोग बहुत ज़्यादा अमीर ऑलरेडी यहाँ पर बन चुके होते। बहुत डिफिकल्ट होता है Stock Market से पैसा जनरेट करना, एक रेगुलर इनकम जनरेट करना। तो अपने प्रिंसिपल्स आपको हमेशा फॉलो करने पड़ेंगे Stock Market में अगर आपको पैसा कमाना है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग सभी लोग जो बेसिक प्रिंसिपल्स हैं, जो बेसिक फंडामेंटल्स हैं Stock Market में इन्वेस्ट करने के, उनको हमेशा फॉलो करेंगे। आसानी से अमीर बनने की गलतफहमी से Stock Market में नहीं आएंगे। आप अमीर सिर्फ और सिर्फ जो आप अपनी जॉब, बिजनेस, जो भी काम आप करते हैं वहां से जो पैसा जनरेट कर रहा है उसी से बन सकते हैं। Stock Market सिर्फ एक इन्फ्लेशन बीटिंग रिटर्न्स आपको 18-20% की रिटर्न्स जनरेट करने का एक अपॉर्चुनिटी आपको देता है, और उसमें भी कुछ रूल्स अप्लाई होते हैं जो आपको रेगुलरली फॉलो करने पड़ेंगे, सीखने पड़ेंगे, तभी आप पैसा कमा पाएंगे। उम्मीद करता हूं आपको हेल्प मिलेगी इस वीडियो से। धन्यवाद।